हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। एक और ब्लॉग में स्वागत है। ये वाला ब्लॉग बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि इस ब्लॉग में मैं 13 मिनट में आपको एशिया के सबसे बड़े किले का मुआयना कराने वाला हूं। तो जुड़े रहिए इस ब्लॉग में।
आ चुके हैं अभी हम लाल किले की पार्किंग पर और यहाँ पर हमने बाइक पार्क कर दिया अपनी और अब चलते हैं हम एंट्री की तरफ। देखिए ये रहा किले की दीवार, काफ़ी विशाल किला है ये।
तो फाइनली आ चुके हैं हम इसके मेन गेट पर और गाइस टिकट हमने कर ली है अपने ऑनलाइन बुक। तो दोस्तों आप जैसे ही किले के गेट के पास आओगे तो आपको मिलेगी किले की सबसे खूबसूरत चीज़। ये देखिए ये नहर है, इस किले के चारों तरफ फैला हुई है। एंड गाइस क्या होता था उस समय जो है ना, इसमें मगरमच्छ रहा करते थे और जैसे कोई हमला हुआ करता था तो ये गेट बंद कर दिया करते थे और ये किला चारों तरफ से सेफ हो जाया करता था। तो अब चलते हैं इसके अंदर, होते हैं इसके अंदर एंटर। तो फ्रेंड पहला गेट क्रॉस करने के बाद आपको मिलेगा कुछ ऐसा एरिया। एंड गाइस आप जैसे ही राइट साइड को देखोगे तो एक और गेट बना हुआ है यहाँ पर और इस गेट के अंदर भी होते हैं हम एंटर। बट उससे पहले देखिए यहाँ पर एक तोप भी रखा हुई है, वो रही, मैं आपको दिखाता हूँ इसको पास जाकर।
राजाओं के समय की तोप है जो कि डैमेज हो चुकी है पूरी।
तो दोस्तों होते हैं सेकंड गेट के अंदर एंटर, जो कि अमर सिंह द्वार इसका नाम।
अमर सिंह द्वार से एंटर होने के बाद आप जैसे ही जाओगे तो आपको मिलेगा एक और गेट। एक्चुअल में तीसरा गेट हो गया और इसे आप अकबरी गेट कह सकते हैं। और गाइस यहाँ के जो ये गेट है ना, <coughs> तीनों जो गेट बने हुए हैं वो जिग जैग पोजीशन में है। जैसे एक गेट से आप निकलोगे तो दूसरा गेट दिखाई नहीं देगा। इससे क्या है कि दुश्मन जो है ना भटक जाया करते थे।
आ चुके हैं हम तीसरे गेट यानी कि अकबरी गेट के पास और चलते हैं इसके अंदर से होते हुए आगे की तरफ। एंड गाइस सामने आप जो देख रहे हो वो है हाथी गेट, उसके बारे में भी आपको बताता हूँ, बट चलते हैं आगे को।
तो गाइस सामने से आते थे हाथी और ये यहाँ के जो ये पत्थर देख रहे हो आप, ये पत्थर में कट जो लगे हुए हैं ये इस वजह से लगे हुए हैं ताकि हाथी भाग के आए तो फिसले नहीं।
तो फाइनली गाइस हम आ चुके हैं ऊपर और आप जैसे ही ऊपर आओगे तो आपको मिलेगा जहांगीरी महल। और जहांगीरी महल के बराबर में ये जो डैमेज हुआ हिस्सा है ये अकबरी महल था जो कि अब पूरी तरीके से डैमेज हो चुका है। एंड गाइस इसके साथ ही आपको मिलेगा ये इधर को हाथी वाला गेट देखने को। यहाँ से हाथी का लश्कर आया करता था उस समय।
जो आप पार्ट देख रहे हैं सब आर्मी के अंडर में आता है और इधर को ये जो कमरे बने हुए हैं सब आर्मी के यूज़ में आते हैं। कहते हैं इस किले का 75% भाग जो है अब भी आर्मी के यूज़ में है और बाकी 25% ये महल वगैरह बने हुए हैं। तो गाइस आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये जहांगीरी स्नान कुंड है। जी हाँ, जहांगीर की वाटर।
इसी के अंदर जहांगीर नहाया करते थे। कहते हैं इसे राजा मानसिंह द्वारा जहांगीर को गिफ्ट के तौर पर दिया गया था। और गाइस इसकी खासियत यह है कि बिना जॉइंट का सिंगल पीस के पत्थर का बना हुआ है। ये देखिए अंदर से काफ़ी गहराई है इसकी, आप देख सकते हैं ये कितना खूबसूरत बना हुआ है।
चलते हैं जहांगीरी महल के अंदर।
तो हो चुके हैं हम जहांगीर के महल के अंदर एंटर। और गाइस एंटर होने के बाद हमें मिला है स्वागत का कमरा, इसको स्वागत महल कह सकते हैं आप। कहते हैं उस ज़माने में जो होता था, ये जो साइड में आप देख रहे हो, यहाँ पर ढोल रखकर जो मेहमान आया करते थे उनका स्वागत किया जाता था उस समय। एंड गाइस इसी से होते हुए हमें अंदर को जाना होता है। फाइनली आ चुके हैं हम जहांगीर के महल के अंदर। एंड गाइस ये देखिए, जो आप देख रहे हैं जहांगीर का रूम है, ये जहांगीर का कमरा आप कह सकते हैं इसे। इसके ही ठीक सामने आपको मिलेगा जहांगीर का शाही दस्तरखान वाला रूम। यहाँ पर शाही टेबल लगा हुआ होता था। और इसके ही बगल में आपको रानी का महल मिल जाएगा। ये रानी का महल है, यहाँ पर रानी रहा करती थी। एंड गाइस इसी के ऊपर आपको मिलेगा दासियों का महल, यहाँ पर रानी की दासियाँ रहती थी। और देखिए आप कितना खूबसूरत ये बना हुआ है छोटा सा महल।
तो दोस्तों अभी हम बैठे हैं जहांगीर के महल के अंदर और मैंने आपको बताया जहांगीर के महल के बारे में। अब आपको लेकर चलता हूँ मैं बाहर। अब हम चल रहे हैं बाहर की तरफ।
बाहर जाते हुए मैं आपको दिखाऊंगा अकबर बादशाह ने जो धर्म चलाया था दीन इलाही, उसकी कुछ तस्वीरें। तो गाइस आ चुके हैं हम रूम के अंदर और इसी रूम के अंदर अकबर बादशाह ने जो धर्म चलाया था दीन इलाही, उसकी कुछ ये पेंटिंग्स मौजूद हैं। इसमें हर धर्म का सिंबल मौजूद है गाइस। और दोस्तों आप ये जो देख रहे हैं दर्ज में ये जो मसाला भरा हुआ है, ये एक्चुअल में उस समय सीमेंट तो होता नहीं था, ये है मसूर की दाल और उड़द की दाल का मिश्रण। कहते हैं इसे सेट होने में भी लगभग 100 साल का समय लगता है। इसी वजह से ये इमारतें मौजूद हैं हमारे सामने, हमारे बीच।
आ चुके हैं हम किले की बैक साइड में और आप देख सकते हैं शाहजहां महल इसके इधर को लगेगा आपको। और एंड गाइस आप जैसे यहाँ से ताजमहल देखोगे तो बहुत बड़ा दिखाई देता है, बट जैसे जैसा आप आगे को जाओगे तो ताजमहल छोटा होता जाएगा। ये देखिए ताजमहल हो रहा कितना छोटा हो गया, और आप जैसे पीछे को होते जाओगे ये देखिए ताजमहल बड़ा होता जाएगा। ऐसे ही हम आगे को जाएंगे तो हमें मिलेगा ये वाला रूम। कहते हैं ये रूम शाहजहां और मुमताज महल के लिए था। और गाइस इस रूम की खासियत ये थी, इसमें इसके अंदर जो है ना गर्मी के समय ठंड रहा करती थी और जाड़ों के समय गर्मी रहा करती थी। क्योंकि गाइस ये जो रूम बना हुआ है ना, ये दीवारें इसकी खोखली हैं, तो इसमें क्या होता था गर्मी के टाइम में ठंडा पानी रख दिया करते थे तो ये ठंडा हो जाता था, और सर्दियों के टाइम में जो है ना इसमें गर्म पानी रख देते थे तो ये गर्म हो जाता था। ये इसकी टेक्निक थी। और गाइस इस रूम के अंदर एक और खासियत है, आप इस रूम से मैसेज भी दे सकते हैं यहाँ पर आकर। देखिए मैं दिखाता हूँ आपको। ये जगह जो है ये खाली है, आप उधर से आवाज़ दोगे तो बिल्कुल क्लियरली सुनाई देगी, इधर कान लगाना पड़ेगा आपको। ये होता था मैसेज देने का इनका हिसाब किताब।
आप जैसे ही आगे को जाओगे तो आपको मिलेगा एक खास महल और पालकी महल। ये भी मैं बताऊंगा आपको एक किस किस का है, बट आप जैसे ही इसके लेफ्ट साइड में देखोगे तो आपको मिलेगा महमूद गजनवी का गेट, गजनवी गेट जिसको कहा जाता है, वो मैं दिखाता हूँ आपको पास से।
देखिए दोस्तों, ये रहा वो महमूद गजनवी गेट जिसे किले से अंग्रेज़ों ने उखाड़ लिया था, बाद को ही राजाओं ने सब वापस ले लिया था। ये देखिए कितना बड़ा गेट है।
गाइस आ चुके हैं हम पालकी महल में। एक्चुअल में ये महल शाहजहाँ की बेटी रोशन आरा का है, जो कि पालकी के शेप में बना हुआ है, इसको पालकी महल कहा जाता है। और ये देखिए ये इनका रूम है गाइस। इस रूम के अंदर भी एक आपको तिजोरी मिलेगी। ये देखिए ये जो तिजोरी है इसमें अपने रानियाँ उस समय गहने छुपा कर रखा करती थी, जो कि एक सेफ का काम करती थी उस समय। रूम के बराबर से ही मौजूद है बालकनी। यहाँ से ताजमहल बहुत सुंदर दिखाई देता है गाइस, देख सकते हैं आप कितना खूबसूरत लग रहा है।
चलते हैं अब आगे को।
आप ये वाला जो एरिया देख रहे हैं दोस्तों, ये है जेल वाला एरिया। एक्चुअल में नीचे को तहखाने बने हुए हैं, कैद खाने बने हुए हैं, इन्हीं के अंदर कैदी रहा करते थे। और ये लोकेशन है पालकी महल के जस्ट सामने को। आप जैसे ही इससे ऊपर को चढ़ेंगे तो आपको मिलेगा एक खास बाग, जहाँ ये मुमताज महल का रूम या महल कह सकते हैं आप। ये बहुत ज्यादा खूबसूरत बना हुआ है दोस्तों, और इसकी एक सच्चाई मैं आपको बताता हूँ अभी अंदर, बट उससे पहले देखिए यहाँ की लोकेशन और इसके अंदर की सजावट।
तो दोस्तों आप जो है मेरे पीछे देख रहे हैं, ये तो पत्थरों को काट कर दिया गया, बट ये जो ऊपर फूल पंखुड़ियाँ बनी हुई हैं, इसमें जो है ना कहते हैं लोग पहले जो है ना इसमें सोने और हीरे जवाहरात के भूषण लगे हुए थे।
गाइस आप ये जो फूल पत्तियां देख रहे हैं, इन्हीं के अंदर पहले जो है क्या होता था, सोने जवाहरात हीरे लगे हुए होते थे। जब ब्रिटिश काल यहाँ पर आया था तो जो उनके लोग थे वो यहाँ से ही इनमें से हीरे छुटा कर ले गए और इन्हीं के निशान रह गए हैं बस केवल। और देखिए ऐसा पूरी छत में पूरे महल में है इसमें वो हुआ, आप देख सकते हैं। जिससे क्या होता था, ये उस टाइम बहुत ज़्यादा जगमग रहता था। और जैसे ही आप इससे बाहर को आओगे तो आपको मिलेगा ये फुहारा। कहते हैं गाइस उस समय ये फाउंटेन चला करता था और जिसका पानी इसके ही बगल में लगा अंगूरी बाग में जाया करता था। कहते हैं बादशाह जहांगीर को शराब पीने का बहुत शौक था, तो वो यहाँ से ही अंगूरी बाग उसने बनवाया। यहीं से अंगूर पैदा होते थे और इन्हीं की शराब बनाते थे। अब जैसे आप लेफ्ट साइड को जाएंगे तो आपको मिलेगा शीश महल, वो आपको दिखाते हैं। देखिए सामने ही रहा वो। तो चलते हैं शीश महल के पास, दिखाएंगे आपको क्या है वो अंदर से उसका नज़ारा। दोस्तों ये है शीश महल, जिसे शाहजहां द्वारा बनाया गया था गर्मियों के लिए अपनी बीवी के लिए। कहते हैं इसमें एक स्नान घर भी है। और गाइस इसमें जो है चारों तरफ शीशा और डायमंड लगे हुए हैं। तो क्या होता था, प्रकाश की कमी नहीं होती थी। वो एक मोमबत्ती जलाते थे तो पूरा रूम ये जगमग हो जाया करता था। तो बाकी अभी इन्होंने ये लॉक कर रखा है, तो अब आप इतना ही देख सकते हैं। फिर इससे चलते हैं हम आगे की तरफ।
शीश महल देखने के बाद अब हम चलते हैं आगे की तरफ। देखिए कितना खूबसूरत और कितना विशाल किला है। और गाइस इन रूमों में जो है ना सब में दासियाँ रहती थी। ये रूम उनके लिए बने हुए हैं, रानी की दासियाँ।
और इसके नीचे ये काल कोठरी है।
तो दोस्तों ये है शाहजहां की बड़ी बेटी रोशन आरा का महल और वो वाला था जहां आरा का महल। और गाइस ये पालकी के शेप में बना हुआ है, इसी वजह से इसको पालकी महल कहते हैं। और गाइस रोचक बात यह है कि इसकी ये जो छत है ये सोने की हुआ करती थी, बट ब्रिटिश काल के जो लोग आए थे वो सब यहाँ से सोना ले गए इस किले से छुटाकर, और अब ये पीतल के शेप में रख दी गई है इसकी छत। और गाइस देखिए ताजमहल यहाँ से बड़ा दिखाई देगा, आप जैसे ही पास को जाओगे तो यहाँ से भी ताजमहल छोटा हो जाता है। देखिए कितना छोटा हो गया और पहले कितना बड़ा दिखाई दे रहा था। तो चलते हैं इससे आगे को हम।
दोस्तों जहानारा महल से अब मैं लेकर चलता हूँ आपको उस जगह जहाँ पर औरंगज़ेब आलमगीर ने अपने बाप शाहजहाँ को कैद किया था।
देखिए ये है जहानारा महल और इसके ही जैसे आप बगल में जाओगे तो आपको मिलेगा ये महल जहाँ पर औरंगजेब आलमगीर ने अपने बाप शाहजहां को कैद किया था। गाइस ये महल है, कोई कैद खाना नहीं है, उन्हें केवल नज़रबंद किया गया था। एंड गाइस आप देख सकते हैं कितना ये खूबसूरत बना हुआ है। और यहीं से शाहजहां ताजमहल को देखा करते थे, यहीं से उसका दीदार किया करते थे। बाकी आप ये देख सकते हैं कितना बड़ा ये पैलेस सा बना हुआ है और काफ़ी शानदार यहाँ से नज़ारे आते हैं। तो लेकर चलते हैं आपको दीवाने आम और दीवाने खास की तरफ गाइस। और ये देखिए रास्ते में आपको मिलेगा तहखाने का रास्ता। अभी हमें और ऊपर को जाना होता है इन सीढ़ियों को चढ़कर। आप जैसे ही ये सीढ़ियाँ चढ़ेंगे तो आपको मिलेगा कुछ इस तरीके से कॉरिडोर, जो कि काफ़ी शानदार नज़ारा लग रहा है देखने में मुझे। और आप जैसे ही इसको पार कर लेंगे तो आपको मिलेगी मीना मस्जिद। मीना मस्जिद का ये गेट बंद कर दिया है, कहते हैं इसे बादशाह ने अपने यूज़ के लिए बनाया था। आपको मिलेगा दीवाने खास, इसे आप सुप्रीम कोर्ट कह सकते हैं उस समय का। यहाँ पर बैठक हुआ करती थी राजा महाराजा की। और ये काफ़ी बड़ा बना हुआ है दोस्तों, काफ़ी विशाल बना हुआ है। और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये बना हुआ है। आप जैसे ही इसके लेफ्ट साइड को देखोगे गाइस, सामने रहा देखिए ताजमहल। और गाइस आप ये वाला जो पत्थर देख रहे हैं इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। इसको कहते हैं कसौटी का पत्थर। कहते हैं ना कि आप अपनी कसौटी पर खरे उतरना, तो इस पर बैठकर राजा फैसला किया करता था, क्योंकि ये पत्थर कसौटी का पत्थर कहलाता है। इसको ईरान से मंगवाया गया था दोस्तों। आप इसके साथ साथ देखिए कितना खूबसूरत और कितना बड़ा पैलेस है।
तो फ्रेंड्स ये है देखिए मीना बाज़ार। कहते हैं मुग़ल दौर में यहाँ पर बाज़ार लगती थी। जी हाँ, यहाँ पर बाज़ार प्रदर्शनी होती थी मुग़ल बादशाह के लिए, इसीलिए इसे मीना बाज़ार कहा गया है। और गाइस इसी वजह से इसको एशिया का सबसे बड़ा किला भी कहा जाता है। और जैसे आप इधर को जाएंगे तो ये मिलेगा आपको शाही हम्माम, जो कि इनका शाही गुसल खाना था, जिसे आप बाथरूम कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स दीवाने खास और शाही हम्माम के बाद अब हम चलते हैं आगे की तरफ। आगे हमें मिलेगी नगीना मस्जिद, देखिए ये रही। और नगीना मस्जिद में एंटर होने के लिए हमें जूते उतारने पड़ेंगे, तो गाइस चलते हैं। तो फ्रेंड्स चल रहे हैं हम नगीना मस्जिद के अंदर। देखिए हो गए एंटर। कहते हैं ये मस्जिद रानियों के लिए बनाई थी शाहजहाँ ने। देखिए पीछे कितनी खूबसूरत हमारे मस्जिद है, मैं दिखाता हूँ आपको बैक कैमरे से। ये देखिए दोस्तों, तो हमारे पीछे रहा वो दीवाने खास। अब मैं लेकर चलता हूँ आपको दीवाने आम। दीवाने खास को आप कह सकते हैं हाई कोर्ट।
और दीवाने आम को कह सकते हैं आप सुप्रीम कोर्ट। तो लेकर चलता हूँ आपको मुगलों के सुप्रीम कोर्ट में। और आप इस जीने से जैसे ही उतरोगे तो मिलेगा आपको दीवाने आम। यहाँ पर आम लोगों की बैठक होती थी, फैसले होते थे उनकी ज़िंदगियों पर, यानी कि आप इसे कह सकते हो सुप्रीम कोर्ट। ये देखिए काफ़ी बड़ा और ख़ूबसूरत बना हुआ है। और ठीक इसके सामने आपको एक गार्डन मिलेगा। और गाइस एक गेट वो रहेगा और उधर वो मस्जिद बना हुई है जो कि अभी बंद कर रखा है इन्होंने। ये गाइस इसके पीछे का जितना एरिया है अब सब आर्मी यूज़ कर रही है। पहले अकबर की आर्मी यूज़ करती थी, अब इंडियन आर्मी यूज़ कर रही है। और देखिए वो रहा तख्त, जो कि यहाँ का जो बादशाह होता था वो बैठा करता था इस तख्त पर। देखिए दीवाने आम के बराबर में रखी है ब्रिटिश तोप, ब्रिटिश कैनन। एंड गाइस देख सकते हैं आप ये प्योर लोहे में है और इस पर काफ़ी जंगाल आ चुकी है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स आ चुके हैं हम अब पूरा किला घूमकर उसी गेट पर, ये हाथी द्वार है। आ चुके हैं हम बाहर। ये रहा देखिए पीछे हमारे अकबरी गेट। और करते हैं इसी के साथ इस ब्लॉग को ख़त्म। तो बताइएगा कैसा रहा हमारा ये ब्लॉग, और I hope आप सभी को अच्छा लगा हो। और गाइस यार वीडियो को शेयर कीजिए, अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी मोर वीडियोस और बहुत सारे कंटेंट हम लाते रहेंगे, और प्लीज़ सपोर्ट कीजिए हमें।